है तो, Ctrl Shift L तो फुल्डर क्रियेट करेंगे, ठीक है, अब यहां पर Alt Hold करके, 0, 1, 6, 0 और Inter भारेंगे, ठीक है, अब इसके आइकन पर Right Click करेंगे, ठीक है, Properties पर जाएंगे, उसके बदद Customize पर जाएंगे, उसके बदद Change Icon, ठीक है, यहां पर Invisible Icon लेंगे, यहां पर है, Invisible Icon, ठीक है, ओके की हैंगे, इसके, यह होगी है, ओके, यह होगी है, ओके,